जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। देखिए, सुबह एक नोटिफिकेशन जारी किया गया। ये नोटिफिकेशन आप लोग देख सकते हैं BPSC TRE थर्ड को लेकर है। कुछ ऐसी सूचनाएँ दी गई जिसमें कि छात्रों को थोड़ा सा सचेत किया गया कि आप लोग परीक्षा देने जा रहे हैं पंद्रह तारीख को, जो भी छात्र जिनका पहली और दूसरी पाली में परीक्षा है। लेकिन फिर से इसी नोटिफिकेशन को लेकर यहाँ पर एक नया नोटिफिकेशन जारी किया गया। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये न्यू नोटिफिकेशन है, बिल्कुल सेम है लेकिन कुछ बदलाव है। आइए हम इस नोटिफिकेशन को पढ़ते हैं, चूंकि ये नया नोटिफिकेशन है और इसमें क्या बातें कही गई है। और खासकर वैसे छात्र जो कि फर्जी शिक्षक बनना चाहते हैं। देखिए, फर्जी मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि लोग यहाँ पर जो है ना बैकडोर कहे अगर इसको एंट्री हम तो गलत नहीं होगा, बैकडोर एंट्री से घुसना चाहते हैं, अपने जगह पे किसी और को बिठाकर एग्जाम देना या फिर किसी और के सीटेट या एस्टेट पेपर पे जो है बैठकर एग्जाम दे देना। तो ऐसी गलतियां आप लोग को नहीं करनी है। और खासकर यहाँ पे कुछ INSTRUCTION दिए गए हैं कि आपको एग्जाम हॉल में जाने से पहले क्या करना है। तो आइए समझते हैं चीज़ों को, इसको डाउनलोड कर लेते हैं। इस INSTRUCTION, वेरी इंपॉर्टेंट INSTRUCTION आपको अपडेट किया गया अभी अभी थोड़ी देर पहले, तो ये देख लीजिएगा। यहाँ पे अपडेट है कि पहला चीज़ की देखिए, जो भी छात्र एग्जाम देने जाएंगे दो घंटे पहले परीक्षा केंद्र पर पहुंचना सुनिश्चित करेंगे। आपका एग्जाम जब से है उससे दो घंटा पहले रिपोर्ट कर लीजिएगा सेंटर पे। और एक घंटे पूर्व परीक्षा केंद्र में अभ्यर्थी को प्रवेश की अनुमति नहीं दी जाएगी। ध्यान रखिएगा, परीक्षा प्रारंभ हो जाएगा उसके बाद की बात कही जा रही है कि एक घंटा पूर्व परीक्षा केंद्र में अभ्यर्थी को प्रवेश की अनुमति नहीं दी जाएगी। इस संबंध में प्रवेश पत्र पर अंकित आवश्यक कुछ निर्देश दिए गए हैं। आप लोग अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड किए होंगे, वहां पे जो INSTRUCTION है उसको भली भांति थोड़ा पढ़ लीजिएगा। उम्मीदवार ध्यान से पढ़ेंगे और उसका जो है अक्षर अक्षर जो है अनुपालन करेंगे, यानी कि इसको बहुत ही स्ट्रिक्टली आपको यहाँ पे इसको फॉलो करना है। दूसरा चीज है कि देखिए, OMR शीट को लेकर बातें कही है कि क्वेश्चन बुकलेट का सीरीज अंकित रहेगा। तो OMR शीट पे आपके ही क्वेश्चन जो आपको मिलेगा क्वेश्चन बुकलेट, उसका जो है सीरीज वहां पे दिया रहेगा और अभ्यर्थी जो है OMR आंसर शीट में क्वेश्चन बुकलेट की संख्या लिखेंगे। ये गलती बिल्कुल नहीं करनी है, ध्यान से समझ लीजिएगा चीज़ों को। अगर आपने ये गलती कर दी, मतलब अगर बहुत सारे लोगों का पिछली बार रिजेक्शन हुआ था, क्यों? क्योंकि उन्होंने क्वेश्चन बुकलेट नंबर ही नहीं लिखा था अपने मेन जो कि आंसर शीट है, OMR आंसर शीट है उस पर, तो मेहनत सारा बेकार चला जाएगा आपका। या फिर वैसे अभ्यर्थी को सचेत मैं कर रहा हूँ जो कि फर्जी हैं, किसी और के बदले बैठ के एग्जाम दे रहे हैं और सोच रहे हैं कि वहाँ पे ये सारी चीज़ें छोड़ देंगे तो अंदर से सेटिंग हो जाएगा, तो ये गलती नहीं कीजिएगा। देखिए, जो भी है जेन्युइन है बातें हम आपको बता रहे हैं, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। अच्छा, जो रोल नंबर है, रोल नंबर यानी अनुक्रमांक जिसको कहते हैं, का केवल गोला रंगना है आपको वहाँ पे।
उसको लिखना नहीं है, वो लिखा हुआ रहेगा आपके आंसर शीट पे, है ना, OMR आंसर शीट पे। तो ये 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 वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा सा फॉलो करिएगा ध्यान से। मैं आपको यहाँ पे पिंग कर रहा हूँ चीज़ों को। इस परीक्षा में उम्मीदवारों को औपबंधिक रूप से प्रवेश की अनुमति दी जा रही है। अब ध्यान से समझिएगा इस चीज़ को, ये तीसरा लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है और इसी में आप लोगों को मैं थोड़ा जानकारी दूंगा। तो ये उम्मीदवार औपबंधिक रूप से क्यों है? क्योंकि आपकी जांच हमेशा चलती रहेगी टिल प्रोविजन पीरियड, यानी कि दो साल का प्रोविजन पीरियड होता है किसी भी सरकारी नौकरी में। तो यहाँ पे जो है आप लोगों का ये औपबंधिक प्रवेश है, ये ध्यान रखिएगा। औपबंधिक प्रवेश यानी कि मान लीजिए सिलेक्शन हो भी गया और आपकी जांच में आप अगर फर्जी निकले तो आपको बाहर किया जा सकता है। तो ये औपबंधिक प्रवेश है, इसको आप लोग क्लेम नहीं कर सकते। आगे चल के आपको अगर बाहर किया जाता है किसी कारणवश तो आप केस नहीं कर सकते, कोर्ट नहीं जा सकते हैं, ध्यान रखिएगा। उम्मीदवारों को निर्गत प्रवेश पत्र में यह स्पष्ट रूप से अंकित किया गया है कि उनकी पात्रता के संबंध में, अब चीजों को समझिएगा, आप वन टू फाइव है ना, वन टू फाइव के लिए शिक्षक जब बनने जाते हैं तो आपके पास क्या पात्रता होनी चाहिए? पहला कि आपका ट्वेल्थ पास होना चाहिए, न्यूनतम क्वालिफिकेशन, आपको ग्रेजुएशन भी है तो चलेगा, ट्वेल्थ पास होना चाहिए, प्लस डीएलएड की डिग्री आपके पास होनी चाहिए, ठीक। तीसरा यहाँ पे आपका सीटेट पेपर वन क्लियर होना चाहिए। अब यहाँ पे जो छात्र सीटेट 2024 दिए हैं जनवरी वाला, ठीक, जनवरी वाला, उनका रिजल्ट आ गया, लेकिन उनका जो है अभी डिजी लॉकर में उनका सर्टिफिकेट नहीं आया है। तो फॉर्म भरते समय उन्होंने तो वहां पे या तो एनए लिखा होगा उन्होंने, या तो अपना रोल नंबर लिखा होगा। तो बिल्कुल ही आप लोग निश्चिंत रहिए, जिनका रिजल्ट आया है, आपने एनए या रोल नंबर अपना डाला है वहां पे, आप एलिजिबल हैं। क्योंकि बहुत सारे छात्र यहाँ पे कमेंट करके पूछ भी रहे थे और मैसेज भी कर रहे हैं कि सर ऐसा तो नहीं होगा कि हमें बाहर कर दिया जाएगा। तो नहीं, ये आपकी पात्रता ही है, क्योंकि सीटेट का पेपर पास होना जरूरी होता है। तो आप पास तो है ना, आपका आज नहीं तो कल तो यहाँ पे जो है सर्टिफिकेट तो दे दिया जाएगा। एक एग्जाम्पल समझिएगा, जैसे एस टी ई टी 2023 हुआ था, है ना, एस टी ई टी 2023 आप लोगों ने दिया था, उनका रिजल्ट आ गया था। अब जिनके पास रिजल्ट था वो छात्र औपबंधिक रूप से क्या थे, एलिजिबल थे, है ना, टेंटेटिवली अगर अगर देखें तो एलिजिबल थे वो, और उन्होंने परीक्षा भी दिया, उनका सिलेक्शन भी हुआ टी आर ई वन और टी आर ई टू में, जो तेईस में पास किए। अब तो सर्टिफिकेट अब मिल रहा है ना इन लोगों का, एस टी ई टी 2023 का सर्टिफिकेट वितरण हो रहा है, अब हो रहा है। तो इसका मतलब ये तो नहीं था ना कि मतलब ये लोग एलिजिबल नहीं हुए, ये तो नौकरी कर रहे हैं यहाँ पे बीपीएससी का पेपर निकाल के। तो उसी तरह यहाँ भी सीटेट 2024 जनवरी वाला जो भी छात्र एग्जाम पास किया है, ध्यान से समझ लीजिएगा, वो एलिजिबल है।
वैलिड है वो, ठीक। अब यहाँ पे कोई दूसरा सवाल मत पूछिएगा, है ना, ये चीज़ें बहुत ही जानकारी लेकर ही आपको बताई जा रही है। दूसरी चीज़ें कि यहाँ पे देखिएगा, ऑनलाइन आवेदन करते समय आप लोगों ने जो भी प्रविष्टि की है, यानी कि जो जो डॉक्यूमेंट आप लोगों ने वहाँ पे डाला है अंकित तथ्यों के आधार पर, जो कि आप लोगों का नोटिफिकेशन के आधार पर आप लोगों ने वहाँ पे सारा चीज़ दिखा डाला है, विधिवत जांच और सत्यापन के समय जब आपका डीवी होगा उस समय आपकी जांच होगी, सत्यापन होगा सारे डॉक्यूमेंट का, उसके बाद उनकी अभ्यर्थता पर आयोग द्वारा निर्णय लिया जाएगा। अब ये निर्णय क्यों लिया जाएगा? क्योंकि देखिए आयोग जो है, अगर आपका ये सारा डॉक्यूमेंट्स नहीं पाया जाता है, नहीं पाया जाता है तो आपको वहां पे नॉट एलिजिबल कर देगा। लेकिन अगर आपके पास ये सारे डॉक्यूमेंट हैं तो आप एलिजिबल होंगे, वहां पे उसके बाद आपकी प्रक्रिया को आगे बढ़ाया जाएगा। ठीक, तो ये एक इंपॉर्टेंट अपडेट था यहाँ से, जो कि आपके सवाल उठ रहे थे उसके ऊपर। अगला जो अपडेट है, आवेदन की अंकित, आवेदन में अंकित तथ्य किसी भी समय जांच के क्रम में अन्यथा पाए जाने यानी कि स्थिति में संबंधित उम्मीदवार की उम्मीदवारी रद्द की जा सकती है। अब देखिए, जो भी डिटेल आपने डाला है फॉर्म भरते समय, है ना, उन तथ्यों में से किसी भी समय जांच होगा और अगर वो जांच फर्जी निकला, जैसे कि बहुत सारे लोग अभी सक्षमता परीक्षा दे रहे हैं, उसमें एक चीज़ क्लियर हो, हो क्या रहा है, जैसे कि उसमें क्या हो रहा है कि नाइन्थ से ट्वेल्थ तक के शिक्षक को की सक्षमता परीक्षा हो रही है, जो कि नियोजन से नियोजित शिक्षक थे। पता चल रहा है कि एस टी ई टी के एक पेपर जो है, जो एक पेपर उनका जो रोल नंबर है, उस रोल नंबर पे अलग-अलग जिलों में अलग-अलग शिक्षक कार्यरत हैं। तो भाई ये तो गलत हुआ था ना, ये तो फर्जी लोग थे। तो वैसे में वो लोग भाग खड़े हुए हैं, है ना, नहीं आ रहे अब जॉब करने, लेकिन जॉब कर रहे थे इतने दिन से। तो ये सारी चीज़ें हो सकती है कभी भी, जांच का विषय है तो ये कभी भी होगा। और अगर उसमें अन्यथा पाया गया, मतलब कि आपका एलिजिबिलिटी नहीं रहते हुए भी आप एलिजिबल होकर जॉब करेंगे, तो बाद में आपके ऊपर कार्रवाई भी की जाएगी। और आयोग की इस परीक्षा अथवा इस परीक्षा सहित आगामी परीक्षाओं में उन्हें भाग लेने से वंचित कर दिया जाएगा, बाद में आपको बैन किया जा सकता है। तो फर्जी शिक्षक रह जाइए सावधान, है ना, आपको सावधान करने के लिए ही ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है, क्योंकि समस्याएं आती हैं। आप जेन्युइन स्टूडेंट की जगह पर उनका मेरिट मार के आप सिलेक्शन लेके नौकरी करते हैं, फिर बाद में आपको भी यहाँ से बाहर कर दिया जाता है, तो किसका फ़ायदा हुआ इसमें? ना तो उस जेन्युइन स्टूडेंट का फ़ायदा हुआ, ना ही आपका हुआ। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, बस गलत मत कीजिएगा, आगे भी ये जांच की प्रक्रिया चलती रहेगी, ये बातें इसमें लिखी गई है। ठीक, अब पांचवा अपडेट है, यहाँ पर आप परीक्षा केंद्र पे जाएंगे जहाँ परीक्षा होनी है, वहाँ पे mobile, Bluetooth, wifi, gadget, electronics, ये रिस्ट वॉच, ये सब कुछ जानकारी तो वैसे हर एग्जाम में होता है, ये मत लेके जाइएगा। आप सीधे सीधे एग्जाम देने जाइए, अपने बल पे, अपने दम पे, अपने बुद्धि की क्षमता पे एग्जाम दीजिए बैठकर, है ना, इलेक्ट्रॉनिक सामग्री लेके नहीं जाना है। लेकिन ऐसे करते हुए कोई छात्र अगर पाया जाता है तो यहाँ पर अधिनियम 1981 के तहत उन पर कानूनी कार्रवाई भी हो सकती है। तो ये एक धमकी है, धमकी समझिए इसको, चेतावनी है, ठीक है। कदाचार करते हुए भी अगर आप पाए गए, मतलब चीटिंग वगैरह करते समय, तो परीक्षा सह जो सहित आगामी पाँच वर्ष के लिए आपको बैन किया जा सकता है। यहाँ पे कोई ऐसी चीज़ें, भ्रामक चीज़ें फैला रहे या चीट पुर्जा फैला रहे या पेपर वायरल करने का फैला रहे, तो सनसनीखेज अफवाह फैलाने की स्थिति में भी तीन वर्ष के लिए आपको बैन किया जा सकता है। तो एज हो जाएगा ख़त्म, बैन हो जाइएगा तो आवेदन भी नहीं कर पाइएगा। टी आर ई फोर आना है, अच्छे से एग्जाम दीजिए, उसकी तैयारी भी कर सकते हैं। टी आर ई फाइव भी आने वाला है, उसकी भी जानकारी है। तो आप लोग को बस इतना ये जानकारी पाँच पॉइंट पे दिया गया है और ये सारी जानकारी हमने आपको अभी अभी अपडेट किया है, जो कि अभी अभी ये नोटिफिकेशन नया दिया गया है। आप लोग भी यहाँ बीपीएससी के Official Website पे चीज़ों को देख सकते हैं, ठीक है। ये सुबह भी यही सारी चीज़ें लिखी गई थी, लेकिन अभी फिर से एक न्यू नोटिफिकेशन इसको डाल के सारी चीज़ों को जोड़कर दे दिया गया। तो एक छोटा सा अपडेट था जो कि हमने आप तक साझा किया है। प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, जितने भी लोग एग्जाम देने जा रहे हैं उनको गुड लक है, ऑल द बेस्ट है। जय हिंद।